अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे, जहाँ रहे खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो जी व्यूअर्स, मैं बनाने लगी हूँ इधर चिकन पुलाव, जिसके लिए मैंने प्याज जो हैं वो आयल डाल के प्याज रख दी है फ्राई होने के लिए। अभी इसके लाइट ब्राउन होने का वेट करेंगे। तो आज आए हैं हमारे गेस्ट, तो उसके लिए मैं बनाने लगी हूँ चावल, जो कि साथ साथ मैं आपके साथ शेयर करती जाऊंगी। और ये हमने लगवा लिया है न्यू फ़िल्टर, क्योंकि पानी का बहुत ज़्यादा मसला होता था। Anaiza के पापा और चाचू जो हैं वो बार बार उनको ये पानी लाने ले जाने में डिस्टर्बेंस होती थी। तो वो क्या कहते हैं ना, काम ही ख़त्म किया, जब भी मकाया फ़िल्टर घर पे लगवा लिया <laughs> ताकि लाने ले जाने का जो काम है ना वो इतना ख़त्म हो, आधा काम जो है ये ख़त्म हो गया। और अभी मैंने मसाला जो है वो भुनना स्टार्ट कर दिया। इसमें मैंने डाल दिया नमक और रेड मिर्च। इसके अलावा मैंने इनमें शामिल किया था बिरयानी मसाला, बिरयानी मसाला शामिल किया। इसके अलावा मैंने इसमें अदरक लहसुन ये वो सारे पेस्ट वगैरह शामिल कर दिए थे। दरमियान में सारा जो भुनाई वगैरह करते वक्त मैं इसको आपके साथ शेयर नहीं कर सकी। अभी मैंने इसमें डाल दिया है पानी और इसमें चिकन जो है वो शामिल कर दिया है। और अभी हम इसका बॉयल आने का वेट करेंगे और फिर इसमें हम शामिल करेंगे चावल। चावल जो कि मैंने पहले से ही भिगो के रख दिए थे। और इसके अलावा प्याज हैं जो कि सलाद के लिए रायते में शामिल करने के लिए काट के उसको नमक लगा के रखा हुआ है। साथ ही साथ हम इंतज़ार कर रहे थे कि पानी में जल्दी से बॉयल आए, जो कि आ चुका है। अब हम मैं इसमें शामिल करूँगी चावल। तो चावल में से पानी मैंने निकाल दिया है, तो अभी हम इसको शामिल करेंगे। चावल भी मैंने शामिल कर दिए हैं। अब हम इसके लिए वेट करेंगे कि ये बॉयल आए और पक जाएं, ठीक है। स्पाइसेस वगैरह जो हैं मैंने रूटीन के मुताबिक जो है इसमें ऐड कर दी थी, जैसा कि आप देख सकते थे। अभी जो पानी ख़त्म होने वाला है इसमें से, अब हम इसको क्या करेंगे, दम पे लगाएंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं चावल जो हैं वो हाफ़ कुक हो चुके हैं, जैसे हम कहते हैं गल चुके हैं। तो अभी हम इसको लगा रहे हैं दम पे, पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको लगाएंगे दम पे और फिर देखेंगे कितने यमी यमी से चावल जो हैं हमारे तैयार हो जाएंगे इंशाल्लाह। अभी मैं खोलने लगी हूँ दम को।
ये देखें जी, इतना प्यारा इसका कलर आया है। लास्ट टाइम मेरे से जो है इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो गया था चावल के लिए मसाला बनाते वक्त ना, तो ज़्यादा ही हो गया और उसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क आया था। लेकिन हमें ऐसा कलर अच्छा लगता है <laughs> और ये बहुत प्यारा कलर लग रहा है। चावल जो है खिले खिले हैं, सारे सेपरेट सेपरेट हो गए थे। मैंने मेहमान के लिए खाना लगा दिया है और रायता भी मैंने साथ साथ बना लिया था चावल बनाते बनाते, और साथ ही सलाद, प्याज और मूली थी जो कि अवेलेबल थी और मैंने वो कट करके रख दिया। अभी Anaiza की दादो और Anaiza के चाचू जो कि मेहमान आए हैं वो और Anaiza बाबा साहब मिलकर खाना खाएंगे। चाचू उसके आ चुके हैं हमारे मेहमान, और Anaiza की दादो अपने के लिए खाना अपने लिए खाना निकाल रहे हैं और वो साथ साथ बातें भी कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं, क्योंकि वे मिलने के लिए आए थे तो साथ साथ उनसे बाकी सबके हाल अहवाल जो हैं वो पूछ रही हैं और उनसे डिस्कशन कर रही हैं। Anaiza की फुफ्फो के बेटा, ये फुफ्फो के बेटे हैं और इसी लिहाज से Anaiza के चाचू भी हुए, Anaiza के बाबा भी पहुंच चुके हैं <laughs> और खाने पे अपना हाथ जो है वो साफ़ कर रहे हैं। चावल बने हों और Anaiza के बाबा जो हैं वो ना हों, ये कैसे हो सकता है। हम तो चावल बने हों कहीं और भी दूर शहर में गए हो ना तो वहाँ से भी पहुँच जाते हैं घर पे कि चावल नहीं मिस कर सकते हम। और अब हमने चावल खाना स्टार्ट कर दिए हैं। Anaiza साहबा ने भी खाना शुरू कर दिया है, दादों के साथ एंजॉय कर रही है। Anaiza खूब मज़े ले लेके चावल जो है वो खा रही है और साथ में बोटी खा रही है। <laughs> जैसे वो कहती है मैंने बोटी खानी है। Anaiza से पहले पूछें क्या खाना है तो सबसे पहले ये कहती है गोश्त चावल, मैंने गोश्त चावल खाने हैं। और सेकंड उसका ये होता है आलू मटर। <laughs> पूछो Anaiza क्या बनाया है, क्या खाना है, तो कह देगी आलू मटर। बस पहले इसका ये था, सबसे पहले पूछे Anaiza क्या खाना है तो बोलती थी अंडा। अब एक और लफ्ज़ को याद आ गया है, अब बोलना आ गया है, वो बोलती है आलू मटर। जब भी कोई बात पूछें क्या खाया, आलू मटर, और आ, क्या खाना है, आलू चावल गोश्त। ठीक है, एंजॉय कर रही है अपने लॉलीपॉप को जो कि चाचू ने लेके दिया उसको। ये आए हैं जी हमारे लिए Gaon ki sogaaat जो कि Anaiza के वो चाचू लेके आए हैं गांव से, lemon ka achar और साथ में लेमन।
और मकई का आटा। ये गाँव लोग गाँव के लोगों की सौगात है, जो कि वो जब कहीं जाते हैं तो लेके जाते हैं मकई का आटा वगैरह। तो वो हमारे लिए आते वक्त लेके आए। रहते तो हम लोग भी गाँव में हैं, लेकिन हम लोगों का ऐसे ये ज़िम्मेदार वगैरह जो हैं वो काम हम हमारे ख़ुद नहीं करते, जबकि उन्होंने लोगों ने की हुई है। Anaiza इंजॉय कर रही है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी।